ज़्यादातर घरों में arbi खाना लोग नहीं पसंद करते, स्पेशली बच्चे, लेकिन आज मैं arbi की एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो बच्चे बड़े सभी मांग के खाएंगे। बहुत ही अलग तरीके की, बहुत ही मज़े की ये arbi की सब्ज़ी बनने वाली है। तो आज बनाएंगे dum arbi ki sabji और साथ में beetroot की roti. ये दोनों का ही कॉम्बिनेशन बहुत ही मज़े का लगने वाला है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो dum arbi ki sabji बनाने के लिए यहाँ पे 500 ग्राम arbi को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे प्रेशर कुकर में डाल देंगे, साथ ही साथ ऐड कर देंगे पानी और एक सीटी यहाँ पे आने देंगे। एक सीटी जैसे ही आ जाएगा गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसका प्रेशर निकलने देते हैं। अब यहाँ पे dum arbi ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले उसकी gravey की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिए हुए हैं दो बड़े साइज़ के प्याज और इसे चॉपर में बिल्कुल बारीक चॉप कर लेंगे। प्याज को चॉप करने के बाद मैंने लिया हुआ है तीन टमाटर और इसे मिक्सर के जार में बड़े पीसेस में कट करके ऐड कर देंगे। साथ ही साथ 12 से 14 लहसुन की कलियां और एक इंच अदरक का टुकड़ा ऐड करेंगे। एक हरी मिर्च और एक टीस्पून नमक डाल के इसका एकदम फाइन प्यूरी बना लेंगे। तो यहाँ पे टमाटर की प्यूरी बनके तैयार है। अब चलिए arbi को चेक कर लेते हैं। arbi का प्रेशर निकल चुका है। तो यहाँ पे कुकर का लिड खोल लेंगे और ये देखिए arbi हमारी अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो बस इसका जो पानी है वो हमें डिस्कार्ड कर देना है। और यहाँ पे देखिए इस तरह से पानी मैंने डिस्कार्ड कर दिया है और arbi को हमें छील लेना है, यानी कि इसके छिलके निकाल लेने, जैसे उबले हुए आलू के छिलके निकालते हैं बस उसी तरह से arbi के छिलके हमें निकाल लेने हैं। तो यहाँ पे arbi के जो मतलब जो बड़े साइज़ की arbi है उसके इस तरह से दो पीसेस कर दें। तो यहाँ पे क्योंकि arbi अलग-अलग साइज़ की है तो जो बड़े साइज़ की arbi है उसके मैंने दो पीसेस कर लिए हैं और यहाँ पे arbi हमारी हो गई है रेडी। अब एक पैन में arbi को शैलो फ्राई करना है। तो यहाँ पे पैन में डाल देंगे ऑयल। यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, आप जो भी ऑयल खाते हो उसका यूज़ कर सकते हैं। पैन में थोड़ा सा ऑयल को घुमाएंगे और arbi को शैलो फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून नमक। और arbi को इस तरह से जो है हमें दोनों तरफ से अच्छे से शैलो फ्राई कर लेना है। तो इस तरह से शैलो फ्राई करने से arbi का जो चिपचिपापन होता है वो निकल जाता है। तो देखिए यहाँ पे शैलो फ्राई मैंने कर लिया arbi को और इसे अब एक प्लेट में निकाल लेंगे। arbi को शैलो फ्राई करने के बाद दही और मसालों का पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं दो तिहाई कप ले रही हूँ दही। दही खट्टी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, फ्रेश दही लेनी है आपको। और अच्छे से इसे इस तरह से विस्क कर ले ताकि दही बिल्कुल भी दानेदार ना रहे। अब इसमें ऐड करेंगे हाफ अ टी स्पून हल्दी का powder, one and half teaspoon Kashmiri लाल मिर्च का पाउडर, टू टीस्पून ऐड करेंगे धनिया का पाउडर और one and half teaspoon add करेंगे गरम मसाले का पाउडर। इसी के साथ साथ एक टेबल स्पून के आसपास ऐड कर रही हूँ मैं कसूरी मेथी। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मसाले वाला दही का पेस्ट हमारा बन के तैयार है।
और यहाँ पे जो arbi को हमने शैलो फ्राई किया था वो थोड़े से ठंडे हो गए हैं, तो अब इसे इस तरह से फोक से प्रिक कर लेंगे। तो बस arbi यहाँ पे प्रिक करके मैंने तैयार कर ली है और कढ़ाई में डाल देंगे ऑयल। और चलिए अब इसकी gravey बना लेते हैं। तो यहाँ पे ऑयल में डाल देंगे साबुत जीरा, तो एक टीस्पून मैंने डाल दिया साबुत जीरा, आधा टीस्पून डाल दी है हींग और अब इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हमें लाइट ब्राउन होने तक भून लेना है। तो जैसे ही प्याज लाइट ब्राउन हो जाए वैसे इसमें टमाटर वाला पेस्ट ऐड कर देंगे। और यहाँ पे जैसे ही टमाटर वाला पेस्ट ऐड किया वैसे ही काफ़ी पानी पानी सा लग रहा है। तो यहाँ पे इसे हमें ड्राई कर लेना है। तो इसे इसी तरह से पकने देते हैं और साइड बाय साइड हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे धनिया को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही साथ beetroot roti बनाने के लिए एक beetroot को भी मैं पील ऑफ करके रख दूँगी। तो जैसे ही टमाटर का पेस्ट भुन रहा है, यहाँ साइड बाय साइड मैंने ये सारी तैयारी भी कर ली है। और चलिए अब चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे टमाटर का पेस्ट अच्छे से भुन चुका है, काफ़ी अच्छे से ये यहाँ पे ड्राई हो चुका है, मतलब इसका पानी सारा सूख चुका है। तो अब इसमें दही वाला पेस्ट ऐड करेंगे। दही वाला पेस्ट ऐड करते टाइम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे कर दें या फिर आप बंद कर दें, नहीं तो दही इसमें जाते ही फट जाएगी। तो बस दही के पेस्ट को भी हमें ऑयल रिलीज़ होने तक भून लेना है। तो आप देखेंगे कुछ ही टाइम में मसाले ऑयल रिलीज़ करने लगेंगे और इनका बहुत ही बढ़िया सा कलर आ जाएगा। तो देखिए ऑयल ऊपर तक दिखने लगा है। तो मसाले हमारे अच्छी तरीके से अब भुन चुके हैं। तो इसमें शैलो फ्राई की हुई arbi को हमें ऐड कर देना है और मसालों के साथ करीब चार से पाँच मिनट तक arbi को भून लेना है। तो यहाँ पे arbi को भुनते हुए चार से पाँच मिनट तक हो गए हैं। तो इसमें ऐड कर देंगे एक कप उबला हुआ पानी। ध्यान रखें पानी हमेशा उबला हुआ ही ऐड करें, ठंडा पानी नहीं ऐड करना है, नहीं तो सब्ज़ी का कलर ख़राब हो जाता है। और यहाँ पे dum arbi जो है बहुत ज़्यादा gravey वाली नहीं बनती, इसलिए बहुत ज़्यादा पानी मैंने नहीं ऐड किया है। तो करीब चार से पाँच मिनट मैंने इसे और पका लिया है। हमारी टेस्टी मज़ेदार सी dum arbi ki sabji बनके तैयार है। गैस को ऑफ कर देंगे और ऊपर से बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड कर देंगे। मज़ेदार टेस्टी सी dum arbi ki sabji बनके तैयार है। तो चलिए बना लेते हैं beetroot वाली रोटी। तो beetroot जिसे मैंने पील ऑफ करके रखा था उसे कट करके साथ ही साथ नमक और पानी के साथ इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे और गेहूं के आटे में इसे ऐड कर देंगे। जो चिपका हुआ पेस्ट है उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसे भी गेहूं के आटे में ऐड कर देंगे और बस इसी से हमें लगा लेना है इसका एक डो। तो जैसे रोटी का डो नॉर्मली लगाते हैं वैसा डो लगाना है और इसे करीब पाँच दस मिनट रेस्ट करने देना है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो टेबल स्पून जितना pumpkin seed, दो टेबल स्पून melon seed और दो टेबल स्पून मैं ले रही हूँ सनफ्लावर सीड। इसी के साथ साथ एक टेबल स्पून फ्लैक्स सीड ले ली है मैंने। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है।
तो
beetroot की रोटी को और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पे मैं seeds का यूज़ करने वाली हूँ। तो यहाँ पे आटे की का एक पेड़ा मैंने ले लिया और इस तरह से seeds में प्रेस कर लेंगे और थोड़ा सा आटे से भी इसे डस्ट कर लेंगे और इसे बेल लेना है। तो जब भी seeds वाली रोटी बनाएं तो एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि ये रोटी थोड़ी सी मोटी बनती है, यानी कि पराठे जितनी मोटी बनती है, मतलब रोटी नॉर्मली जो बनती है उससे थोड़ी सी ये थिक होती है। तो इसे दोनों साइड से तवे पे सेक लें। तो मैंने यहाँ पे दोनों साइड से इसे अच्छे से तवे पे सेक लिया है और थोड़ी, थोड़ा सा इसे गैस की फ्लेम पे भी सेक लें। beetroot और सीड से बनी हुई ये रोटी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। इसे आप रोज़ चाहें तो रोज़ बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऊपर से इस पर घी लगा दिया है। बच्चों को ये आप रोज़ दें, उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो चलिए यहाँ पे डिनर हो चुका है रेडी और आप देख सकते हैं dum arbi ki sabji हमारी कितनी मज़े की लग रही है। इसे आप रोटी राइस किसी के साथ भी सर्व करें, बहुत ही मज़े का लगता है। मैंने यहाँ beetroot roti के साथ इसे सर्व किया है। तो डिनर हो गया है रेडी। आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। चिल then bye bye.